हलो फ्रेंट्स मैं देखिए आपको एक में पाउर की प्रावलम को आपको सामने अब बताए इसमें क्या प्रावलम है क्या मैट्रियल है इस तरह से लोग आपको बेवकूर बनाते हैं यह जो आटोम वाल्स में जितने भी का आटोम वाल्स सेक्टर है जहां पे वायर होता है इसो केबल वायर होते हैं लच उसमें देखिए इस साहल ह steadily रहता है उसमें अंदर में डवलउय आतरी हैं क्या मेल्ट भी नहीं होताइं और फ्रालम होती करके से वह सुलता है तो च्रैप में 2 रपी अभी को लो ले तो आपको नहीं लेना चाहिए क्योंकि यह आपको किसी काम के आने वाला नहीं कि यह जो मेल्ट होने वाला मैट्रियल नहीं है और जैसे आप इसको भाई चांज ग्रैंडिंग कर भी देते हो तो आगे जाकर कि होने वाला नहीं है और आपके श्कुरूब बैरल को डामेज करने वाला इसमें आउटपुट भी नहीं आने वाला है तो प्लीज आवाइड इस टाइप अपर्चेश इस टाइप अप मैट्रियल दिस यह आटो मोबाल सेक्टर में जो रिजेक्शन हो जाजता है जैसे आपका यह रोल इसट आपका पूरा स्क्रैप देने वाला ने आपको यह कैçu कलश प्लेट का लिए यह देखो आपको आपगा यह डिर्य देख्डल्स जो है यह पूरी तरह से आइरनहे की इसको किछ यह पार जह न हृण है इसमें कितना लाइव यार आप देखरें उनुट aí उछा सी आपका ग्रेंडर में चला गया तो आपको गरेंडर जो है 9 townsेक ब्लेड को तुरंन डामेज करेगा और वहास पर आपको 5000 के 9 दॉपीच रुपीच का ब्लेड को आपको तुरंन नया ब्लेड बनाने पड़ेगा तो आप सहस्ते की चकर में सबसे जाड़ा जरिया है कि आप इस तरह का स्क्रैप लेते हो देखिए इसके आपको कभी भी पर्चेट नहीं करना ऐसकेता नभी कास्ट जो है आपको फाइदा होने माला ही आपको लुक्सान के अलावा कुछ फाइदा होने मौला नहीं आप कर एया आप देख क्या रहे हो तो आपको कम भी और स्क्रेब के मेसा तरह का मैट्रियल पर्चेज नहीं करना चाहिए इसको हम लोग क्लेच प्लेट वार बोलते हैं क्लेच ब्रेक वार बोलते हैं इस नहीं लेने चाहिए